Spin Ball Ko Kaise Khele सकते हैं? स्पिन बॉल खेलने के लिए कौन सा ट्रिक का यूज करना बहुत ज़रूरी है एक बैट्समैन को। आप एक बैट्समैन हैं तो सबसे पहले अपने फुटवर्क को फास्ट करना पड़ेगा, तभी जाके आप स्पिनर को खेल पाएंगे, Spin Ball को खेल पाएंगे। Spin Ball को सबसे ज़्यादा स्क्वायर द विकेट में रन बनाई जाती है। जो बैट्समैन स्क्वायर द विकेट जितना अच्छा खेलेगा स्पिन बॉल को, उतना ज़्यादा वो रन आसानी से बनाएगा। Spin Ball को खेलने के लिए आपको आपका जितना फुटवर्क फ्रंट फुट पे फास्ट होना चाहिए, उतना बैक फुट पे भी फास्ट होना चाहिए, तभी जाके आप मैनेज कर पाएंगे लाइन और लेंथ को। Spin Ball पे आप देखते होंगे कि बैट्समैन जब बैटिंग करता है, जो भी स्पिनर्स होते हैं, चाहे वो लेफ्ट आर्म स्पिनर होते हैं चाहे वो ऑफ स्पिनर होते हैं, जो अच्छे स्पिनर होते हैं उनका ये वेरिएशन होता है कि वो एयर में बॉल को लाइन जो होती है वो कट करती है। जितने भी अच्छे स्पिनर आप देखेंगे उनकी लाइन एयर में ही कट हो जाती है, तो उस बॉल पे बैट्समैन मैक्सिमम टाइम गलती कर जाते हैं। गलती ये करते हैं कि बॉल हाथ से छूटी, रीड नहीं किया, माइंड एक्टिव हो गया और फ्रंट फुट की बॉल को बैक फुट पे चले गए। तो अगर आप फ्रंट फुट की बॉल को बैक फुट चले गए तो फिर आप उस बॉल पे आउट होना तय हो जाती है। तो जैसे ही आप फ्रंट फुट की बॉल अगर बैक फुट पे चले गए हैं तो उस बॉल पे शॉट बिल्कुल ना खेलें, सीधा आप उसको डिफेंड कर दें इस तरह से। आपसे तो एक गलती ऑलरेडी हो चुकी है कि आप फ्रंट फुट की बॉल को बैक फुट पे चले गए, तो सीधा आप क्या करें, माइंड क्लियर रख के उसको डिफेंस कर दें, चाहे कोई भी बॉल हो। दूसरा, स्पिनर के ऊपर जो बॉल सामने की तरफ होती है तो आप उसको फ्रंट फुट पे खेलते हैं, ड्राइव मारते हैं। बहुत सारे ऐसे बैट्समैन होते हैं जो ऑफ स्पिन बॉल आती है और इस लाइन पे बॉल आती है और बैट्समैन उसको कवर ड्राइव खेलने को खेलने को देखते हैं और बैट पैड के बीच में गैप होते ही वो बॉल स्टंप को टकरा जाती है। तो आप ये गलती ना करें। अगर ऑफ स्पिनर अगर आपको कोई बॉल कर रहा हो और वो बॉल स्पिन हो रही है तो आप उसको कवर ड्राइव बिल्कुल ना खेलें। आप उसको सीधे बल्ले से विद द स्पिन खेलने को देखें, लाइक मिड ऑफ और मिड ऑन। ज़्यादातर अच्छे अच्छे बैट्समैन जो ऑफ स्टंप लाइन पे जो बॉल आती है, जो ऑफ स्पिनर जो बॉल स्पिन होती है उसको वो मिड ऑन की दिशा में ज़्यादा प्रेफर करते हैं खेलने को।
उसी तरह से कोई लेफ्ट आर्म स्पिनर हो या फिर लेग स्पिनर हो, जब भी वो आपको पैड लाइन पे बॉल करता है, लेग स्पिन कर रहा हो या लेफ्ट आर्म स्पिनर हो, वहां से वो बॉल स्पिन हो रही है तो बहुत सारे बैट्समैन मिड विकेट खेल जाता है या फिर मिड ऑन की तरफ खेलने को देखता है, तो वो टॉपेज लग जाती है और टॉपेज लगते ही वो आउट हो जाते हैं। तो आप ये गलती बिल्कुल ना करें। विद the spin जितना आप खेलेंगे उतना ज़्यादा रन बना सकते हैं। जैसे ही बॉल लेग स्टंप के आसपास है, स्पिन हो रही है, उस बॉल पे आप मिड ऑफ की तरफ खेलने को देखें इस तरह से, ऐसे आप खेलते हैं तो आप आसानी से विद the spin में middle of the bat ball meet करेगी और मिड ऑफ की तरफ चली जाएगी। फिर बात करते हैं ट्रिक के तरीके के बारे में कि स्पिनर को स्क्वायर विकेट क्यों खेलना चाहिए और कब खेलना चाहिए। स्पिनर को स्क्वायर द विकेट उस टाइम पे ज़्यादा खेलने की जरूरत पड़ती है जब बॉल विकेट पे स्पिन हो रही हो और बॉलर अपने लाइन पे किए जा रहा है, अपने लाइन और लेंथ को पकड़ के बॉल किए जा रहा है। तो उस टाइम पे अगर आपके पास स्वीप शॉट है तो आप स्वीप शॉट को यूज कर सकते हैं। उस टाइम पे आप स्वीप शॉट खेल सकते हैं। जब आप स्वीप शॉट उस टाइम पे खेलेंगे तो आप देखेंगे कि आसानी से उस बॉल, जो बॉल खेलने में आपको दिक्कत हो रही थी स्पिन में, आप उसको आसानी से स्क्वायर द विकेट स्वीपर की तरफ खेल सकते हैं और उस पर रन भी आप बना सकते हैं। उस टाइम पे बॉलर क्या करेगा, फिर वो अपनी लेंथ को थोड़ा पीछे कर लेगा। जैसे ही पीछे करेगा फिर आप उसको बैकफुट पे आसानी से खेल सकते हैं। इधर भी खेल सकते हैं और इधर भी खेल सकते हैं, चाहे फिर उसको मिड ऑन की दिशा में भी खेल सकते हैं, या फिर आप अच्छा कट मारते हैं तो कट में भी आप उसको इस तरह से कट मार सकते हैं। तो स्पिनर को खेलने के लिए ना ट्रिक की जरूरत पड़ती है, ताकत की नहीं। ताकत लगाएंगे आउट हो जाएंगे। और वेट करते रहें, जैसे ही बॉल वो फ्लाई किया, थोड़ा सा हवा दिया बॉल को, तो आप स्टेप आउट जरूर करें। कंपलसरी है स्पिनर को स्टेप आउट करना। अगर आप स्टेप आउट करते हैं, जब भी आप स्टेप आउट करने को देखते हैं तो ये दिमाग में रख के नहीं स्टेप आउट करें कि मुझे ऊपर ही छह मारना है, बॉल को ऊपर ही मारनी है, ऐसा नहीं सोचना है दिमाग में। आप स्टेप आउट जब भी करते हैं, अगर बॉल सामने आ गई तो उसको आप अलोंग द ग्राउंड भी खेलेंगे तो भी आपको चार रन मिलेगा, दो मिलेगा, एक मिलेगा, तीन मिलेगा, ये रन मिलेगा।
और जैसे स्टेप आउट किया और स्लॉट में बॉल मिल गई तो आप उसको उड़ा दें। उस टाइम पे अगर आप एयर में खेल जाएंगे तो वो बॉल 100% बैट से मीट होगी और बाउंड्री के बाहर ही जाएगी। ओवर the fielder आप जरूर खेल सकते हैं, लेकिन आप स्टेप आउट कर रहे हैं और हमेशा ऊपर मारने को ही देख रहे हैं तो आप उसमें मिस टाइम भी हो सकते हैं, स्टंपिंग भी हो सकते हैं, कैच आउट भी हो सकते हैं, मिस भी हो सकते हैं। तो आप जब भी स्टेप आउट करने को देखते हैं तो आपका हेड स्टिल होना चाहिए। आप स्टेप आउट करें, अगर बॉल नीचे मिल गई तो नीचे मार दें, सीधा मिल गई तो आप इसको सीधा नीचे मार दें, या फिर थोड़ी सी अगर पीछे गिर गई, स्लॉट में मिल गई तो आप उसको सीधा इस तरह से, से उठा दें। तो आपको तरीका पता होना चाहिए स्पिनर के ऊपर रन बनाने का। बहुत ऐसे बैट्समैन हैं जो स्पिनर को ताकत लगा कर मारना चाहते हैं, लेकिन वो रन ज़्यादा नहीं बना पाते। लेकिन जो दिमागी से, जो दिमागी बैट्समैन है, जो दिमाग से रन बनाता है, जो अच्छे प्लेयर देखे होंगे आप, वो बॉलर को आसानी से खेलते हैं। कारण है उसका माइंड क्लियर रहता है कि मुझे अपने इनिंग को बिल्ड करना है, मुझे इस बॉलर को रन बनाना है। एक ही ओवर में पचास रन नहीं बनाना, पचास ओवर रन नहीं बनते हैं, हर ओवर में पांच छक्के नहीं लगते हैं, चाहे वो स्पिनर हो चाहे मीडियम पेसर हो, हर ओवर में तीन छक्के नहीं लगते हैं। ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो आपको स्पिनर के ऊपर रन बनाना है तो स्पिनर जो बॉल करता है, जो बॉल स्पिन होती है, तो उसको आपको कला होनी चाहिए खेलने की। ज़्यादा स्पिन कर रहे तो स्वीप मार दें, कम स्पिन कर रहे हैं तो सीधे बैट से खेलें, थोड़ा सा ऑफ स्टंप के बाहर देखते हैं बॉल को तो उसको बैकफुट पंच मार दें या फिर उसको कट मार दें। अभी तो एक शॉट और निकली है, ये बहुत सारे बैट्समैन खेलते भी, अच्छे बैट्समैन, कि थोड़ी सी ऑफ स्टंप की लाइन के बाहर थोड़ी सी बॉल इधर होती है और उस पर लोग क्या करते हैं, ऐसे गाइड कर देते हैं। ये थर्ड मैन जो होती है, शॉर्ट थर्ड मैन जो होती है, उसके लेफ्ट साइड से और विकेट कीपर के बीच से बॉल बाउंड्री चली जाती है। तो आपको ये शॉट भी आनी चाहिए। या फिर आप बहुत अच्छा प्लेयर हैं और इनसाइड आउट मारना जानते हैं, तो जैसे ही आप लेफ्ट आर्म स्पिनर देखते हैं या लेग स्पिनर देखते हैं, आप उसको इनसाइड आउट भी ऐसे खेल के रन बना सकते हैं। आपको बस खेलनी आनी चाहिए। अगर आप बैटिंग कर रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि मुझे चार ओवर में ही पचास रन बनाने हैं एक बैट्समैन के लिए, तो हर मैच में पॉसिबिलिटी नहीं होगी। कोई एक मैच में आप चौबीस पच्चीस बॉल में पचास रन बनाएंगे, नहीं तो टी ट्वेंटी में भी आपको पचास रन बनाने के लिए मिनिमम तीस बॉल, पच्चीस से तीस बॉल खेलने पड़ते हैं। अब वो भी बेहतरीन तरीके से बैटिंग करेंगे तभी आप तीस बॉल में पचास कर सकते हैं, नहीं तो पैंतीस, चालीस, छत्तीस बॉल लगी जाती है पचास करने के लिए टी ट्वेंटी में।
तो आपको स्पिनर के ऊपर तगड़े तरीके से रन बनाने के लिए ना ट्रिक इस्तेमाल करें। आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है इसकी, तो प्रैक्टिस शॉर्ट डिस्टेंस से बॉल को ऑफ स्पिन कराएं, फिर उसको लेग स्पिन फेंकें और बैट्समैन बॉल को रीड करे कि कौन सा बॉल ऑफ स्पिन होने वाली है, कौन सा बॉल लेग स्पिन होने वाली है, और विद the spin खेलने को देखें। हमेशा विद the spin, जितना ज्यादा विद the spin खेलेंगे उतना ज्यादा स्पिनर को आप रन बना पाएंगे। और एक छोटा सा टेक्निक इसमें आपको जाननी जरूरी है कि आप बॉल को जरूर देखें कि बॉल की साइन और बॉल की जो सीम चल रही है ना, सीम, इसको आप जरूर देखें, क्योंकि जो स्पिनर्स होते हैं लेफ्ट आर्म, उनकी सीम देखना बहुत जरूरी। कब वो पेट पे बॉल डाल देगा, कब वो सीम पे बॉल चली आएगी। तो अगर आप जब तक आप उसके हैंड को, जब तक आप उनके बॉल के रिलीज को, जो बॉल रिलीज होती है अगर आप उसको नहीं देख पाएंगे उस बॉल को, तो आपको वो बीट कर जाएगी। क्योंकि left arm spinner round the wicket आपके लिए आएंगे, वो आप राइटी हैं तो राउंड, राउंड the wicket से आएंगे, या फिर आप लेफ्टी हैं तो वो भी वो आप, आपको वो ओवर the wicket आएंगे। बहुत दिक्कत होती है कोई भी राइट हैंडर बैटिंग कर रहा हो और लेफ्ट आर्म स्पिनर डायगोनल या फिर स्ट्रेट आके वो बॉल कर रहा हो राउंड the wicket से, तो वो बॉल लेदर पे जो गिरती है ना, वो स्किट करके वो बाहर की तरफ चली जाती है, कभी फ्लाई कर जाती है, और मैक्सिमम टाइम जो लेदर पे गिरेगी वो एकदम अंदर शार्प अंदर आती है। आप सोचेंगे कि ये ऑफ स्टंप के बाहर गिर रही है और ये बॉल वहां से टर्न हो जाएगी। बहुत सारे बैट्समैन इसको छोड़ के बोल्ड हो जाते हैं, एलबी हो जाते हैं। कोई बैट्समैन टर्न के हिसाब से स्पिनर है, टर्न होगी, बस वो बैट को दूर रख देते हैं और पैड पे लगती है बॉल, एलबी आउट हो जाते हैं। तो जब भी स्पिनर को डिफेंस करने को देखते हैं, लेफ्ट आर्म, खास करके लेफ्ट आर्म स्पिनर को जब भी डिफेंस करने को देखते हैं, तो आपका बैट हमेशा टो के सामने होनी चाहिए, टो के सामने, ये जो टो है इस तरह से यहां पे होनी चाहिए, ताकि अगर बॉल गिरी, टर्न नहीं हुई तो मिडिल ऑफ the bat में लगेगी, और टर्न हो गई तो बीट कर गए, बीट कर जाएंगे तो आउट नहीं होंगे। लेकिन अगर हम लेफ्ट आर्म स्पिनर को हमेशा टर्न के लिए खेलेंगे तो वो आपको पैड पे मार ही देगा हंड्रेड परसेंट और वो आपको आउट कर जाएगा। तो इस बात का जरूर ध्यान रखें। और जितने भी अच्छे ऑफ स्पिनर देखे होंगे आप, उनकी बॉल जब सीम पे चलती है और खड़ी सीम पे चलती है या फिर लेदर पे चलती है, इसका आप ध्यान जरूर रखें, क्योंकि जब तक आप सीम को नहीं देख पाएंगे, जब तक बॉल की साइन को नहीं देख पाएंगे, तब तक आप रीड ही नहीं कर पाएंगे कि ये बॉल किधर को जाएगी गिरने के बाद।
ऑफ स्पिनर की सीम अगर खड़ी चल रही है, इसका मतलब वो बाउंस ज़्यादा करेगी, टॉप बाउंस हो जाएगी, वो गिरेगी और खड़ी हो जाएगी। और थोड़ी सी कर्व चल रही है तो समझिए वो गिर के टर्न होने वाले। लेदर पे अगर गिर गई बॉल, ये बहुत हार्ड होती है, जो बॉल लेदर पे गिर गई स्पिनर की, उस बॉल पे मैक्सिमम टाइम पे बैट्समैन का एज लगता है और कॉट बिहाइंड आउट हो जाते हैं। क्योंकि हम लोग टर्न के लिए खेलते हैं, सीधा बैट रखते हैं, बॉल गिरती है और सीधी रह जाती है। जो लेदर पे गिरती है ना बॉल, वो सीधी हो जाती है, थोड़ी सी बाहर भी निकलती है, वो सीधी होकर थोड़ा बाहर भी निकलती है, तो वो बैट का एज लग के विकेट कीपर के पास, विकेट कीपर के दास्ताने में बॉल चली जाती है और हम लोग आउट हो जाते हैं। तो स्पिनर के ऊपर थोड़ा आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, इसके लिए भी आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे स्पिनर के ऊपर, जितना ज़्यादा आप स्पिन बॉल के ऊपर प्रैक्टिस करेंगे, उतना अच्छा आप स्पिन को खेल सकते हैं। स्पिन बॉल खेलने के लिए और भी तरीके हैं, आप खुद से वो तरीका ढूंढ सकते हैं, लेकिन वो तरीका आप कब ढूंढ सकते हैं? जब आप बॉल को केयरफुली वॉच करने लगे हैं। बॉल बॉलर के हाथ से निकली और बॉल को आप अच्छी तरीके से देखने लगे, देख पा रहे हैं, तो उस टाइम पे आप आसानी से बॉल को चूज कर पाएंगे कि हाँ, ये बॉल इस साइड गिरने के बाद आएगी और इधर ही खेलना है। बहुत अच्छे अच्छे बैट्समैन देखे होंगे आपने स्पिनर का, उनका तरीका, उनका कॉन्सेप्ट, उनका माइंड इसी तरीके से सेट रहता है और वो आसानी से खेल पाते हैं। तो आई होप कि इस वीडियो में मैं आपको समझा पाया हूं स्पिनर को किस तरह से खेल सकते हैं, और इस वीडियो से आप कुछ भी आपको सीखने को मिली है तो आप ज़रूर इस वीडियो को एक लाइक करें, और मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को हिट कर लें, ताकि आपको मेरी वीडियो हमेशा मिलती रहे।